ASSLAM ALAIKUM फ्रेंड्स, A@NN देखो सुनो जानो में खुश आमदीद। फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं CRICKET WORLD CUP HISTORY SERIES की second episode. Friends, ICC men's CRICKET WORLD CUP 2023 5 अक्टूबर से शुरू हो गया है। 1975 से लेकर अभी तक CRICKET WORLDCUP के 12 एडिशंस हो चुके हैं, जिसमें से 5 टाइटल ऑस्ट्रेलिया के नाम हैं, 2 वेस्ट इंडीज़, 2 इंडिया, 1 पाकिस्तान, 1 श्रीलंका और एक WORLDCUP टाइटल इंग्लैंड ने अपने नाम किया है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं WORLDCUP 2023 को होस्ट करने वाले इंडिया के 10 स्टेडियम्स का COMPARISON और इसके साथ हम कंपेयर करेंगे इन स्टेडियम्स की capacity, pitch report, highest successful chase, lowest successful run defend, highest total and lowest total. नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से बेल आइकॉन बटन को दबाएं ताकि नई आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। फ्रेंड्स, नंबर 1 पे है NARENDRAMODI STADIUM अहमदाबाद, दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम जिसकी कैपेसिटी 1,32,000 CRICKET फैंस है। WORLDCUP 2023 में New Zealand versus England, India versus Pakistan, England versus Australia, South Africa versus Afghanistan और फाइनल समेत 5 बड़े मैचेस को होस्ट करने वाला है। फ्रेंड्स, WORLDCUP 2023 से पहले इस स्टेडियम में 26 ओडीआई मैचेस खेले गए हैं, जिनमें से पहले बैटिंग करने वाली टीम 14 मैचेस जीती है और सेकंड बैटिंग करने वाली टीम 12 मैचेस जीती है। इस ग्राउंड में हाईएस्ट किया जाने वाला ओडीआई टोटल 365 है, जो साउथ अफ्रीका ने स्कोर किया था इंडिया के खिलाफ 2010 में, जबकि इस ग्राउंड में लोएस्ट किया जाने वाला टोटल 85 है, जो जिम्बाब्वे ने स्कोर किया था वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ 2006-2007 में। फ्रेंड्स, इस ग्राउंड में हाईएस्ट सक्सेसफुल रन चेज 324 है, जो इंडिया ने चेज किया वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ 2002 में। इसी तरह अगर हम बात करें इस ग्राउंड में लोएस्ट टोटल को डिफेंड करने की, तो इस ग्राउंड में लोएस्ट सक्सेसफुल डिफेंड किया जाने वाला टारगेट 193 है, जो इंडिया ने डिफेंड किया था ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 1986 में। फ्रेंड, इसका मतलब है पाकिस्तान वर्सेस इंडिया और फाइनल जैसे बड़े-बड़े मैचेस में 250 से ज़्यादा जितने भी रन बनते हैं, पहले बैटिंग करने वाली टीम के इतने ज़्यादा चांसेस हैं इस मैच को जीतने के। नंबर 2 पे है राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम हैदराबाद। ये स्टेडियम पहली बार WORLDCUP मैचेस होस्ट करने जा रहा है। इस ग्राउंड में WORLDCUP के 3 मैचेस खेले जाने वाले हैं, जिसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा शायद पाकिस्तान उठा सकता है, क्योंकि पाकिस्तान के 2 मैचेस इसी ग्राउंड में शेड्यूल किए गए हैं। जिस तरह पाकिस्तानी टीम ओडीआई मैचेस में परफॉर्म कर रही है, वो इस ग्राउंड में श्रीलंका और नीदरलैंड को हराकर अपना मोमेंटम और कॉन्फिडेंस बहुत आगे ले जा सकती है। इस स्टेडियम की सीटिंग कैपेसिटी 55,000 है और पिच ज़्यादातर फ्लैट और बैटिंग फ्रेंडली है, जिसमें पेसर से ज़्यादा स्पिनर्स को फ़ायदा मिलने वाला है। फ्रेंड्स, अगर हम रिकॉर्ड की बात करें तो RAJIVGANDHISTADIUM में टोटल सात ओडीआई मैचेस खेले गए हैं, जिनमें से पहले बैटिंग करने वाली टीम चार और सेकंड बैटिंग करने वाली टीम तीन मैच जीती है। हाईएस्ट टोटल इसमें 350 है जो ऑस्ट्रेलिया ने स्कोर किया था इंडिया के खिलाफ 2009 में, जबकि लोएस्ट टोटल 174 है जो इंग्लैंड ने स्कोर किया था इंडिया के खिलाफ 2011 में। इसी तरह इस ग्राउंड में हाईएस्ट सक्सेसफुल रन चेज 249 है जो साउथ अफ्रीका ने किया था इंडिया के खिलाफ 2005 में, जबकि लोएस्ट टोटल जो कि सक्सेसफुली डिफेंड किया गया है वो 290 है जो ऑस्ट्रेलिया ने डिफेंड किया था इंडिया के खिलाफ 2007 में। मतलब इस ग्राउंड में अगर पाकिस्तान पहले बैटिंग करता है तो इसके लिए 250 भी इनफ है डिफेंड करने के लिए, क्योंकि एक तो पाकिस्तान की बॉलिंग लाइन बहुत अच्छी है, दूसरा इनका मुकाबला कोई बड़ी या एक्सपीरियंस वाली टीम से नहीं है। इवन कि अगर श्रीलंका को भी देखें तो ओडीआई में पाकिस्तान का पलड़ा भारी है। अगर इन टीम्स के खिलाफ पाकिस्तान सेकंड बैटिंग करता है तो इन टीम्स को पाकिस्तान से मैच जीतने के लिए कम से कम 300 का टारगेट तो लाजमी देना होगा, क्योंकि वैसे भी ये बैटिंग पिच वाला ग्राउंड है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो पाकिस्तान के पास बहुत ही अच्छा मौका है WORLDCUP की एक अच्छी शुरुआत करने का। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। बाकी स्टेडियम के बारे में हम बात करेंगे CRICKET WORLD CUP HISTORY SERIES की एपिसोड थ्री में। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नई आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। फ्रेंड्स, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।